नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
छह महीने में तीस हजार युवाओं को रोजगार देगी झारखंड सरकार। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार आने वाले छह महीने में तीस हजार लोगों को रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। राज्य के नौजवानों को रोजगार देने की दिशा में सरकार तेजी से काम कर रही है। बता दें, मुख्यमंत्री बुधवार को दुमका में आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के अंतर्गत प्रमंडल स्तरीय मेगा परिसंपत्ति वितरण कैंप को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पहली बार विभिन्न विभागों की नियुक्ति नियमावली बनाई गई। Hemant सोरेन ने कहा कि आदिवासी मूलवासी को सरकारी नौकरी में तरजीह देने की व्यवस्था है। वहीं राज्य में अवस्थित निजी कंपनी में भी संचालकों को पचहत्तर प्रतिशत नौकरी स्थानीय लोगों को देने की व्यवस्था की गई है। उन्होंने कहा कि पुलिस नियुक्ति नियमावली में बदलाव किया गया है। अब पहले शारीरिक परीक्षा होगी, फिर लिखित। मुख्यमंत्री ने कहा कि मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के अंतर्गत स्वरोजगार के लिए सब्सिडी पर 25 लाख रुपए तक का लोन सरकार दे रही है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि 9 से 12 दिसंबर तक आसमान साफ रहने की उम्मीद है, लेकिन तापमान में गिरावट होने के कारण ठंड बढ़ने के आसार हैं। किसानों को सलाह दी जाती है कि मौसम को देखते हुए अपनी अपनी फसलों एवं साग सब्जियों की उचित रख रखाव करना सुनिश्चित कर ले। कोरोना से मृत लोगों के आश्रितों को झारखंड सरकार देगी पचास पचास हजार रुपये। कोरोना संक्रमण के कारण मृत हुए लोगों के आश्रितों को झारखंड सरकार पचास पचास हजार रुपये की सहयोग राशि देगी। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने इसकी घोषणा करते हुए कहा कि हेमंत सरकार जनता के सुख दुख में शामिल हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना से मृत लोगों की कमी को तो हम पूरी नहीं कर सकते, लेकिन इस दुख की घड़ी में राज्य सरकार सभी पीड़ित परिवार के साथ खड़ी है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि कोरोना संक्रमण के कारण मृत व्यक्ति के परिजनों को राज्य आपदा प्रबंधन विभाग कोष से पचास पचास हजार रुपये की अनुग्रह राशि दी जाएगी। इसके लिए राज्य के सभी डीसी को राशि वितरण सुनिश्चित करने का निर्देश दिया गया है। 10 दिसंबर को पलामू में सीएम Hemant सोरेन आपके द्वार कार्यक्रम में करेंगे शिरकत। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन 10 दिसंबर को पलामू आएंगे। इस दिन पुलिस स्टेडियम में पलामू प्रमंडल स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। बता दें, सरकार के दो वर्ष का कार्यकाल पूरा होने को लेकर आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसकी तैयारी को लेकर बुधवार को पलामू डीसी शशि रंजन ने समीक्षा बैठक की। कार्यक्रम को लेकर अब तक की गई तैयारी की बिंदु द्वारा समीक्षा की गई और पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिया गया। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के आगमन को लेकर मिनट टू मिनट कार्यक्रम पर विस्तार से चर्चा किया गया।
अपना झारखंड दिखेगा सोना राज्य, सीएम हेमंत। सीएम Hemant Soren ने दुमका के 1400 से अधिक लोगों को नियुक्ति पत्र सौंपा है। साथ ही साथ ग्यारह सौ अट्ठाईस करोड़ की परिसंपत्तियों का वितरण किया। बता दें, दुमका के पुलिस लाइन मैदान में आयोजित आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत मेगा ऋण परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम में सीएम श्री सोरेन ने कहा कि राज्य सरकार पूरी ऊर्जा के साथ काम कर रही है। इसे देश का अग्रणी राज्य बनाने का लक्ष्य रखा गया है। उन्होंने कहा कि अब विलंब नहीं होगा, अपना झारखंड सोना झारखंड दिखेगा। बता दें, इस मौके पर सीएम श्री सोरेन ने 1423 लोगों को नियुक्ति पत्र सौंपा। उन्होंने कहा कि आज सरकार जनता के दुख दर्द को दूर करते हुए उन तक जन कल्याण की योजनाओं को पहुंचाने का काम कर रही है। हम अभी पंचायत तक पहुंच रहे हैं, आगे और अंदर तक पहुंचेंगे, एक एक व्यक्ति तक पहुंचकर रोजगार से जोड़ने का भी काम करेंगे। हेलीकॉप्टर हादसे में सीडीएस जनरल बिपिन रावत की मौत से सदमे में झारखंड। बुधवार को तमिलनाडु में भारतीय सेना का एक एमआई हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो जाने से भारतीय सेना के सीडीएस जनरल बिपिन रावत की मौत हो गई है। बता दें, इस हादसे में तेरह लोगों की मौत की बात कही जा रही है। इस दुखद हादसे ने झारखंड समेत पूरे देश को झकझोर कर रख दिया है। बता दें, झारखंड के विभिन्न जिलों में हर समुदाय के लोगों ने भारतीय सेना के अधिकारियों की मौत पर गहरा दुख जताया है। जिन किसानों का भूमि ऑनलाइन वही बेच पाएंगे धान। कोडरमा जिले में धान के बम्पर उत्पादन को लेकर इस बार राज्य सरकार द्वारा खरीद के लक्ष्य को बढ़ाया गया है। बता दें, पिछले वर्ष एक पॉइंट सात पाँच लाख क्विंटल धान की खरीदी हुई थी, जबकि इस वर्ष अढ़ाई लाख क्विंटल किया गया है। इधर धान बेचने वाले किसानों का निबंधन किया जा रहा है। बता दें, पंद्रह दिसंबर तक निबंधन का लक्ष्य रखा गया था। सरकार स्तर से किसानों के निबंधन के लिए इस बार नई शर्त लगाई गई है। सरकार को धान वही किसान बेच पाएंगे जिनकी भूमि ऑनलाइन है, यानी ऑफलाइन वाले किसानों को धान बेचने से वंचित होना पड़ सकता है। गढ़वा के दर्जन भर बीडीओ से शोकाज। गढ़वा जिले में मनरेगा अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2017-18 से 2019-20 में संपन्न सामाजिक अंकेक्षण का action taken report MNREGA soft में अपलोड नहीं करना जिले के दर्जन भर बीडीओ एवं मनरेगा बीपीओ को महंगा पड़ा है। बता दें, मंगलवार को विकास योजनाओं की समीक्षा बैठक की गई, जिसमें सामाजिक अंकेक्षण के एटीआर की समीक्षा के दौरान पाया गया कि जिले के मझियाव, बरडीहा, खरौंधी, कांडी, धुरकी, मेराल, रमना, चिनिया, डंडा, डंडई, भवनाथपुर एवं सगमा प्रखंड में शून्य राशि की वसूली हुई है। इसे उपायुक्त राजेश कुमार पाठक ने खेदजनक करार देते हुए संबंधित प्रखंड के बीडीओ से दो दिनों के भीतर अपना स्पष्टीकरण तथा बीपीओ का मानदेय रोकते हुए उनसे स्पष्टीकरण मांगा है।
धान खरीद के लिए 12 से जाएगा एसएमएस, 15 से खरीदारी। धान खरीद को लेकर जिला प्रशासन संवेदनशील नजर आ रही है। बता दें, बुधवार को अपने कार्यालय कक्ष में खूंटी डीसी शशि रंजन ने जिला स्तरीय धान अधिप्राप्ति अनुश्रवण समिति की बैठक की। उन्होंने निर्देश दिया कि धान अधिप्राप्ति की पूर्ण तैयारी की जाए, साथ ही आवश्यक रूप से इन कार्यों का अनुसरण संबंधित अधिकारियों और बीडीओ द्वारा किया जाए। जिला आपूर्ति पदाधिकारी रंजीत टोपो ने बैठक में जानकारी दी कि जिले में कुल 10 लैप्स पैक्स में 15 दिसंबर से धान की अधिप्राप्ति प्रारंभ कर दी जाएगी। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ सैंतालीस है। वहीं भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या पंचानवे हज़ार एक सौ अंठानवे है। कैबिनेट की बैठक आज कई प्रस्ताव पर लगेगी मुहर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक गुरुवार को शाम चार बजे प्रोजेक्ट भवन में होगा। इस दौरान विभिन्न संवर्गों से संबंधित नियुक्ति नियमावली में संशोधन से संबंधित प्रस्ताव पर मुहर लग सकती है। बता दें, झारखंड में एंटी टेररिस्ट स्क्वाड का कार्यक्षेत्र आतंकी घटनाओं के साथ साथ आपराधिक गतिविधियों को रोकना का भी होगा। इससे संबंधित प्रस्ताव भी कैबिनेट में लाया जा सकता है। कैबिनेट की मोहर के बाद एटीएस को सशक्त बनाने की कार्रवाई शुरू होगी और राज्य में एटीएस कहीं भी संगठित आपराधिक गिरोह के खिलाफ कार्रवाई कर सकेंगी। दूसरी ओर झारखंड में कार्यरत मीडिया प्रतिनिधियों को स्वास्थ्य बीमा योजना से जोड़ने के लिए प्रस्ताव आ सकता है। मुख्यमंत्री ने इससे संबंधित सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा झारखंड राज्य पत्रकार स्वास्थ्य बीमा योजना नियमावली 2021 के गठन और संलेख प्रारूप प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। 16 से 19 दिसंबर तक सभी जिलों में आजसू पार्टी का जिला सम्मेलन। रामगढ़ और गिरिडीह जिला को छोड़कर सभी 22 जिलों में आजसू पार्टी 16 व 17 दिसंबर को जिला सम्मेलन का आयोजन करेगी। वहीं 18 दिसंबर को रामगढ़ तथा 19 दिसंबर को गिरिडीह में जिला सम्मेलन किया जाएगा। बता दें, आजसू पार्टी के केंद्रीय मुख्य प्रवक्ता डॉक्टर देवशरण भगत ने बताया कि पार्टी ने वर्ष 2021 को निर्वाण वर्ष घोषित किया है। इसी क्रम में पूरे राज्य में एक लाख सक्रिय सदस्य तथा 10 लाख सदस्य बनाने का सिलसिला जारी है। एनसीसी कैडेट को सेना में मिलेगी ज़्यादा मौका। एनसीसी कैडेट की सेना में सीधी भर्ती की सुविधा दी जा रही है। इसी साल एनसीसी के करीब एक लाख कैडेट को सेना में सीधे बहाल किया गया। बता दें, आने वाले दिनों में कैडेट की सीधी भर्ती की संख्या और बढ़ेगी। यही नहीं, सुविधाएँ भी बढ़ाई जाएगी। यह बातें बुधवार को बिहार झारखंड एनसीसी डायरेक्टर के ADG major general M Indira Balan ने कही। वे करीम सिटी कॉलेज जमशेदपुर में सैंतीस झारखंड बटालियन एनसीसी की ओर से आयोजित सम्मेलन समारोह में हिस्सा लेने पहुँचे थे।
बाहरी को मिले नौकरी, स्थानीय टुकुर टुकुर देखे, ऐसा नहीं चलेगा, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि झारखंड में कोयला कंपनियों को अब पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को नौकरी देनी होगी, तभी उन्हें कोल ब्लॉक में कोयला खनन करने दिया जाएगा। कोयला खदानों में एक करोड़ तक का सारा ठेका स्थानीय विस्थापितों को देना होगा। मुख्यमंत्री बुधवार को दुमका के पुलिस लाइन मैदान में आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार के तहत प्रमंडल स्तरीय मेगा परिसंपत्ति वितरण कैंप को संबोधित कर रहे थे। झारखंड की महिलाओं को मिलेगा सभी नियुक्तियों में पाँच प्रतिशत आरक्षण। राज्य सरकार ने सभी नियुक्तियों में महिलाओं को पाँच फीसदी क्षैतिज आरक्षण देने का निर्देश दिया है। कार्मिक विभाग की प्रधान सचिव वंदना डाडेल ने इस संबंध में जेपीएससी, जेएसएससी और झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद को पत्र भेजा है। इसमें सर्वोच्च न्यायालय के फैसले का हवाला दिया गया है। बता दें, सर्वोच्च न्यायालय ने आरक्षण की गणना को लेकर फार्मूला तय किया है। इस फार्मूले के तहत ही आरक्षण देना है। ऐसे में प्रधान सचिव ने उक्त फार्मूला के तहत महिलाओं को राज्य में अनुमान्य पाँच प्रतिशत का क्षैतिज आरक्षण का लाभ देने को लिखा है। पच्चीस लाख की लागत से सिमडेगा में अटल पार्क का होगा कायाकल्प। सिमडेगा नगर परिषद क्षेत्र स्थित अटल पार्क का कायाकल्प होगा। बता दें, नगर परिषद क्षेत्र में एसएस हाई स्कूल के बगल में अटल पार्क नगर परिषद के द्वारा बनाया था, लेकिन पार्क में किसी प्रकार की कोई सुविधा मनोरंजन के लिहाज से उपलब्ध नहीं था। इस लिहाज से लोग इस पार्क में नहीं आते थे, लेकिन अब 25 लाख की लागत से इस पार्क का जीर्णोद्धार किया जाएगा। बता दें, सिमडेगा नगर परिषद क्षेत्र में एक भी ऐसा पार्क नहीं है जहां बड़े बुजुर्ग और बच्चे कुछ समय व्यतीत कर सके, लेकिन नगर परिषद ने इस दिशा में कार्य करना शुरू कर दिया है। केंद्र सरकार की ओर से वित्तीय साल 2021-22 के लिए धान का समर्थन मूल्य बढ़ाए जाने के बावजूद गढ़वा जिला के किसानों को इस बार बढ़ी हुई राशि का फायदा नहीं मिल सकेगा। बता दें, केंद्र सरकार ने पिछली बार अठारह सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल के समर्थन मूल्य पर किसानों से धान खरीदा था। इसमें राज्य सरकार के एक सौ बयासी रुपये प्रति क्विंटल दिए जाने वाले बोनस को मिलाकर किसानों को प्रति क्विंटल दो हज़ार पचास रुपये के हिसाब से भुगतान किए गए थे। केंद्र सरकार ने धान के समर्थन मूल्य में इस बार प्रति क्विंटल बहत्तर रुपये की वृद्धि करते हुए कुल समर्थन मूल्य उन्नीस सौ चालीस रुपये घोषित किया है, लेकिन राज्य सरकार की ओर से बोनस में इस बार बहत्तर रुपये प्रति क्विंटल की कटौती कर दी गई है। इस बार राज्य सरकार किसानों को मात्र एक सौ दस रुपये ही बोनस देगी। धन्यवाद।